Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ASO in Railways की Job Profile के बारे में डिस्कस करेंगे। ASO की जो पोस्ट होती है वो मिनिस्टीरियल पोस्ट होती है और ग्रुप बी पोस्ट होती है। मिनिस्टीरियल पोस्ट का मतलब ये होता है कि इसकी पोस्टिंग सिर्फ और सिर्फ मिनिस्ट्रीज़ में ही होगी। तो जैसा कि रेलवे के केस में है तो Ministry of Railways जो है वो रेल भवन न्यू दिल्ली में ही है। रेल भवन के बारे में जानने के लिए आप गूगल कर सकते हैं, गूगल में पिक्स देख सकते हैं। कुछ लोगों के मन में ये कन्फ्यूजन होता है कि रेलवे की चूँकि जॉब है तो हम कहीं भी ऑल इंडिया पोस्टिंग ले सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये पोस्ट ऑप्ट करने से पहले आप ये सोच लें कि आपको दिल्ली में जॉब करने में कोई इशू नहीं है, क्योंकि आपकी पूरी और पूरी सर्विस सिर्फ न्यू दिल्ली में ही होने वाली है, और वो भी एक बिल्डिंग यानी कि रेल भवन में। अभी सेंट्रल विस्टा जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसके बनने के बाद हो सकता है कि बिल्डिंग चेंज हो जाए, तो अभी फ़िलहाल ये रेल भवन न्यू दिल्ली में ही है। तो ये आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग की बात हो गई। अब हम ज्वाइनिंग की बात करते हैं। तो ज्वाइनिंग की जो प्रोसेस होती है वो स्टार्ट होती है आपके डोजियर्स आने से। एसएससी अपना रिज़ल्ट डिक्लेयर करने के बाद डिपार्टमेंट को डोजियर्स भेज देता है और उन डोजियर्स के बिहाफ पे जो Ministry of Railways है वो आपको अटेस्टेशन फॉर्म इशू करता है। अटेस्टेशन फॉर्म वो होता है जिसमें डिपार्टमेंट आपसे आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो मांगता है, और जब आप अटेस्टेशन फॉर्म सबमिट कर देते हैं उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर इशू कर दिया जाता है। सीजीएल से मिलने वाली जितनी पोस्ट हैं उनमें जिन डिपार्टमेंट्स की ज्वाइनिंग जल्दी आती है Ministry of Railways उनमें से भी एक है, और ये CSS की तरह इसकी ज्वाइनिंग भी बहुत जल्दी हो जाती है, लगभग तीन महीने का एक एवरेज पीरियड लगता है। लास्ट ईयर चूँकि कोविड था इस वजह से थोड़ा डिले हुआ और बाकी इसमें कोई भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये आपकी ज्वाइनिंग टाइम की बात हो गई। अब ज्वाइनिंग के बाद जो एक सबसे कॉमन क्वेश्चन होता है वो होता है ट्रेनिंग का। तो हम ट्रेनिंग की बात करते हैं। फ्रेंड्स, 2015 तक ASOs की कोई ट्रेनिंग ज्वाइनिंग के समय नहीं होती थी। उन्हें कुछ समय की सर्विस के बाद एक 15 से 20 दिन की ट्रेनिंग पर भेजा जाता था जो कि दिल्ली में ही होती है, और उसमें उन्हें वही ऑफिस की बेसिक सिखाए जाते थे। लेकिन 2016 के बाद से क्या हुआ कि हमारी जो ट्रेनिंग है ASO in Railways की जो ट्रेनिंग है वो ASO in CSS के साथ होने लगी, और पूरी टू एंड हाफ मंथ्स की लगभग 10 हफ्तों की वो एक ट्रेनिंग होती है जो कि बहुत ही नॉलेजफुल, बहुत ही एंटरटेनिंग और बहुत ही मस्ती वाली होती है। तो जो नॉर्मली 10 हफ्ते की ट्रेनिंग होती है उसमें ज़्यादातर समय तो हमारा क्लासरूम ट्रेनिंग में भी जाता है, लेकिन वहाँ पे जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उससे आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, आपका नॉलेज, आपकी जो ऑफिस वर्किंग है उसमें आपका बहुत ही बहुत गेन मिलता है। उसमें दो हफ्ते का एक ऐसा पीरियड होता है जिसमें हम भारत दर्शन के लिए जाते हैं। भारत दर्शन जो घूमने का समय होता है वो बिल्कुल आपको एक आईएएस की ट्रेनिंग की याद दिला देता है, क्योंकि भारत दर्शन उनकी ट्रेनिंग का भी एक पार्ट होता है। भारत दर्शन में हम लगभग उन दो हफ्तों में चार से पाँच शहर ट्रैवल करते हैं। वहाँ पर रुकने के लिए हमें three to four stars hotels का अरेंजमेंट होता है, घूमने के लिए हमें लग्जरी बसेस होती हैं। कुल मिलाकर के गवर्नमेंट आपको ये फैसिलिटीज़ सारी इसलिए देती है ताकि आप उन चीज़ों से जो सीख सकें उसको आप अपनी वर्किंग में ला सकें। ट्रेनिंग में ही एक हफ्ते का एक ऐसा पीरियड होता है जिसमें हम विलेज अटैचमेंट के लिए जाते हैं। बेसिकली ये विलेज अटैचमेंट का जो कॉन्सेप्ट है वो ASO in CSS के लिए है, क्योंकि वहाँ पर उनसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप विलेजेस में जाइए, वहाँ के लोगों की जो लाइफ स्टाइल है उसको देखिए, और जो एक कॉमन मैन है, जो एक आ, इंडिया की एक पहचान है कि एक आम आदमी जो सबसे लास्ट छोर पे है उसकी क्या ज़रूरतें हैं उनको देखिए और तब आप उनकी पॉलिसी बनाइए। क्योंकि अगर उसने वो कभी देखा नहीं है तो एसी रूम में बैठकर वो उनके लिए कैसे पॉलिसी बना सकता है। हालांकि ASO in Railways के लिए इस विलेज अटैचमेंट का जॉब में कोई मतलब नहीं होता, लेकिन जब आप वो समय वहाँ बिताते हैं तो आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में बहुत इजाफा होता है। तो ये एक ट्रेनिंग का मैंने एक इंटरव्यू दे दिया। ट्रेनिंग में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको हमेशा अपनी मेमोरीज़ में याद रहेंगी। तो अनफॉर्चुनेटली 2017 बैच की जो ट्रेनिंग है वो नहीं हो पाई कोविड की वजह से, आ, लेकिन 2018 बैच की ट्रेनिंग होगी मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि कोविड की जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगी और जब तक 18 बैच की ज्वाइनिंग आएगी तब तक शायद आप लोग उस ट्रेनिंग को एंजॉय कर पाएँ। तो मैं यही होप करूँगा कि आप उस ट्रेनिंग को अच्छे से एंजॉय कर पाएँ। ये मैंने आपको ट्रेनिंग का पार्ट कवर कर दिया। अब हम मेन वर्किंग के बारे में, वर्किंग नेचर के बारे में, वर्किंग आवर्स के बारे में डिस्कस करते हैं, जो कि हमें पूरी सर्विस फेस करना है। फ्रेंड्स, ASO in Railways की जो वर्किंग आवर्स हैं, हमारा दिल्ली में कुछ ऑफिसेस का टाइम नौ से साढ़े पाँच होता है और कुछ ऑफिसेस का साढ़े नौ से छः होता है। तो हमारा जो रेल भवन का टाइमिंग है वो नौ से साढ़े पाँच का है। हमें नौ बजे ऑफिस आना होता है और साढ़े पाँच तक हमें वहाँ पे काम करना होता है और साढ़े पाँच के बाद हम अपने घर जा सकते हैं। ये फाइव डेज़ वर्क है। सैटरडे संडे आपकी पूरी छुट्टी होती है। ये मैंने एक नॉर्मल सिनेरियो बता दिया। अब वर्किंग नेचर कैसा होता है? वर्किंग नेचर जो आपका होता है वो आपको कौन सा सेक्शन अलॉट होता है और उस सेक्शन में आपको कौन सी सीट अलॉट होती है, इस पे डिपेंड करता है। कुछ सेक्शंस ऐसे होते हैं जहां एक एवरेज वर्क आपको पूरे साल रहता है। मतलब अगर आप उस सेक्शन में हैं, आपका एक डेली रूटीन फिक्स है, वहाँ आपको एक एवरेज वर्क करना है। कुछ सेक्शंस ऐसे होते हैं जो जैसे पार्लियामेंट होते हैं, जो पार्लियामेंट्री बिजनेस से जुड़े हुए होते हैं, तो जब उनमें सेशन चलता है तो वो बहुत हेक्टिक हो जाते हैं और उनमें लेट नाइट रुकना एक बहुत आम बात होती है। लेकिन जब सेशन नहीं चल रहा होता तो उन्हें काफ़ी रिलैक्स रहता है। सैटरडे संडेज जाने की ये सीन होती है कि नॉर्मल डेज़ में आपको कभी नहीं जाना पड़ता, लेकिन कभी दो चार महीने में आपको अगर कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाती है तो आपको सैटरडे संडे जाना होता है। लेकिन जब भी कोई लीव वाले दिन ऑफिस जाता है तो नॉन गैजेटेड स्टाफ को एक कंपेंसेटरी लीव भी मिलती है, तो उसका भी कोई एक इशू नहीं है।
वर्किंग नेचर के बारे में और अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो मैं यही कहूँगा कि ये सेक्शन टू सेक्शन इतना ज़्यादा वेरी करता है कि इसको एक लाइन में कहना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। वो अगर आपका तीस फ्रेंड्स एक साथ ज्वाइन करते हैं तो हो सकता है तीस में पंद्रह तरीके की वर्किंग नेचर हो और सबके अलग अलग एक्सपीरियंस हो। ऑफिस में आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं, हमारा ऑफिस काफ़ी बड़ा है, जब आप चाहें तो आप रेल भवन की फ़ोटोज़ देख सकते हैं गूगल में। ऑफिस के अंदर ही आपको बैंक है, पोस्ट ऑफिस है, इवन वहाँ पर एक छोटा सा जनरल स्टोर भी है और एक मदर डेयरी का भी बूथ है। तो आपको इन सब चीज़ों के लिए कभी बाहर नहीं जाना पड़ता और बैंक के साथ साथ ऑफिस के अंदर ही आपको एक स्टेट बैंक का एटीएम भी मिलता है। तो ये सारी आपकी जो डे टू डे लाइफ है उसमें बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये मायने रखती हैं कि अगर आपको पैसे भी निकालने हैं तो आपको ये नहीं सोचना कि आपको कहीं बाहर जाना है, आप अपने ऑफिस में ही एटीएम से पैसे भी निकाल सकते हैं। तो ये एक ऑफिस का मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया। लगभग ऑफिस में सत्तर से अस्सी सेक्शंस होंगे और एक सेक्शन में यूजुअली दो से तीन सेक्शन ऑफिसर्स होते हैं और हमें सेक्शन ऑफिसर्स के अंडर में काम करना होता है। ये एक नॉर्मल बात है, लेकिन नॉर्मली कभी-कभी क्या होता है कि किसी ब्रांच में जैसे कोई सेक्शन ऑफिसर नहीं है तो ASO सीधे अंडर सेक्रेटरी को रिपोर्ट करते हैं। कभी-कभी कोई ऐसा केस होता है कि सेक्शन ऑफिसर भी नहीं है, अंडर सेक्रेटरी भी नहीं है, तो जो ASO हैं वो सीधे डायरेक्टर को रिपोर्ट करते हैं। तो ये एक एक्सेप्शनल केसेस होते हैं और वो जब आप ज्वाइन करेंगे तो धीरे-धीरे इन चीज़ों के बारे में सीख जाएंगे। ये हो गए वर्किंग नेचर के बारे में। अब मैं Promotion के बारे में बात कर देता हूँ, जो कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके बारे में बात करना भी ज़रूरी है। फ्रेंड्स, Promotion बहुत अच्छे भी हैं और ख़राब भी हैं। अच्छे मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जैसे ही एक ASO ज्वाइन करता है तो उसके ज्वाइन करने के पाँच साल के अंदर यूपीएससी उसका एक एग्ज़ाम लेता है और अगर वो उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करता है तो वो एक सेक्शन ऑफिसर बन जाता है और अगर वो इस एग्ज़ाम से प्रमोट होकर सेक्शन ऑफिसर बन जाता है तो आगे उसका करियर बहुत अच्छा होता है। हमारी जो सर्विस है ASO की, उसकी जो मैक्सिमम पोस्टिंग होती है वो ज्वाइंट सेक्रेटरी तक के लेवल पे होती है और आप सभी को पता है कि ज्वाइंट सेक्रेटरी एक बहुत ही पावरफुल पोस्ट होती है। मैंने ख़राब क्यों कहा वो मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ कोर्ट केसेस की वजह से जो हमारा यूपीएससी एग्ज़ाम होता है वो 2015 के बाद से नहीं हो पाया। लेकिन जो 2015 के बाद से नहीं हो पाया तो फिर Promotion कैसे होते हैं? तो नॉर्मल अगर एग्ज़ाम के बिना Promotion होना है तो उसका क्राइटेरिया ये है कि ASO को एक आठ साल की सर्विस करना ज़रूरी है एसओ बनने के लिए। तो ASO का जो नॉर्मल Promotion होता है फिर वो आठ से नौ साल पे होता है क्योंकि वैकेंसी भी होनी ज़रूरी है, इसलिए मैंने इसको ख़राब कहा था। तो अगर फर्स्ट केस से आपका Promotion होता है तो आपका करियर बहुत अच्छा जाएगा और अगर नई यूपीएससी एग्ज़ाम जो अभी तक नहीं हो रहा था उस वजह से ही इसको मैंने ख़राब कहा था। इसमें एक अच्छी बात यह है कि जो 2015 का एग्ज़ाम हुआ था यूपीएससी का, इस एग्ज़ाम को एलडीसी कहते हैं, लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, ये यूपीएससी कराता है। तो इसका रिज़ल्ट अभी इसी साल दो महीने पहले लगभग इसे यूपीएससी ने डिक्लेयर किया है। तो अब एक होप है कि आगे भी ये एग्ज़ाम होते रहेंगे और हम लोगों को वो एग्ज़ाम देने को मिलेंगे, जिससे कि हमारा भी करियर ग्राफ बहुत अच्छा रहेगा। तो ये मैंने एक Promotion का आपको एक ओवरव्यू दे दिया। सैलरी की अगर हम बात करें तो मैंने सैलरी के लिए एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव video बनाया हुआ है, आप उसको देख के बेसिक चीज़ें समझ सकते हैं। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। आज की डेट में अगर कोई नया ASO ज्वाइन करता है तो होप कि उसकी सैलरी जो है 58, 59 के आसपास इन हैंड होनी चाहिए, इससे कम नहीं जानी चाहिए। फिर भी आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। ये मैंने पोस्ट टैक्स बताया, अगर टैक्स भी कटेगा तो भी 58, 57, 58 आपको एक इन हैंड सैलरी मिल जाएगी, जो एक अच्छी सैलरी है। तो ये एक सैलरी है। एक और प्लस पॉइंट होता है रेलवे में, वो होता है बोनस का। फ्रेंड्स, बाकी सभी डिपार्टमेंट में जो बोनस मिलता है वो एक एडहॉक बोनस होता है, जबकि रेलवेज़ में एक जो बोनस मिलता है वो पीएल बोनस होता है, यानी कि प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस होता है। बाकी सभी डिपार्टमेंट में आपने सुना होगा कि गवर्नमेंट ने तीस दिन का तीस दिन का लगभग बोनस डिक्लेयर किया, लेकिन जो रेलवेज़ में वही बोनस होता है वो 78 डेज़ का होता है। तो बाकी सभी डिपार्टमेंट में सात हज़ार रुपये है और रेलवेज़ में ये एटीन थाउजेंड रुपीज़ है। लेकिन ये बोनस आपको सिर्फ तभी तक मिलता है जब तक आप नॉन गेजेटेड होते हैं। गेजेटेड ऑफिसर्स को बोनस नहीं दिया जाता है और गेजेटेड ऑफिसर्स को कंपेंसेटरी लीव भी नहीं मिलती, जो मैंने आपको पहले बताई थी। तो ये बोनस का सिनेरियो हो गया। अब आ, रेलवे में एक जो सबसे अच्छी फैसिलिटी मिलती है वो होती है हमारे रेलवे पासेस की और रेलवे पीटीओज़ की। इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो भी बताऊंगा जिसमें मैं पूरा सिर्फ पासेस और पीटीओ एक्सप्लेन करूंगा। अभी मैं आपको इसका थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। तो पासेस क्या होते हैं कि जब आप ज्वाइन करते हैं तो आपको हर साल एक पास मिलता है, एक सेट पास मिलता है और चार सेट पीटीओज मिलते हैं। पास का मतलब ये होता है कि आप उस पास को कहीं से भी कहीं तक के जर्नी के लिए निकाल सकते हैं। जैसे आपने ज्वाइन किया, आपको पास मिला, आपने उसे दो स्टेशन के बीच में निकाल लिया और आप उसमें free of cost second AC में जर्नी कर सकते हैं। जो आपको चार सेट पीटीओज के मिलते हैं वो उसमें आपको सिर्फ one third of the base fare pay करना होता है। तो अगर कहीं से कहीं का फेयर लगभग एक हज़ार रुपये है तो उसका अगर बेस फेयर का वन थर्ड करते हैं तो टोटल का लगभग वन फोर्थ हो जाता है। तो आपको वो एक हज़ार रुपये की जो जर्नी है वो सिर्फ आपको ढाई सौ रुपये में आप कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा जो है फैसिलिटी है और इसकी वजह से रेलवे की जॉब का एक चार्म है। दूसरा, रेलवे की सर्विस में जो मुझे आके सबसे अच्छा लगता है वो ये लगता है कि रेलवे की जो सर्विस है वो एक फैमिली की तरह है। आप कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक और इधर गुजरात से लेकर असम तक कहीं भी खड़े हो जाइए, हर जगह रेलवे है, हर जगह रेलवे है और हर जगह रेलवे के ऑफिसेस हैं, हर जगह रेलवे के एम्प्लॉयज़ हैं।
आप किसी भी अननोन सिटी में हैं और आप किसी प्रॉब्लम में हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ नियरेस्ट आरपीएफ पुलिस स्टेशन जाना है या नियरेस्ट रेलवे स्टेशन जाना है। रेलवे स्टेशन कॉमन मैन की लाइफ से इतना जुड़ा हुआ है कि आपको रेलवे स्टेशन तक जाने में कोई इशू नहीं होगा। अगर आप रेलवे स्टेशन या आरपीएफ स्टेशन पहुंच जाते हैं तो आपको ऐसा फील आएगा कि आप अपने घर में हैं, क्योंकि वो रिगार्ड जो आपको मिलता है मिनिस्ट्री में होने की वजह से वो बहुत ही अच्छा फील कराता है। तो इस वजह से इस रेलवे की सर्विस का एक अलग ही चार्म होता है, जिसके कारण आपने देखा होगा कि इसकी कट ऑफ भी बहुत हाई जाती है। तो ये मैंने एक लगभग लगभग ओवरव्यू बता दिया है। अगर आपको कुछ और भी डाउट्स हैं और भी कुछ क्वेरीज रह गई हैं तो आप कमेंट कीजिएगा। मैं वो सारी क्वेरीज अगर छोटी होंगी तो कमेंट में, और अगर बड़ी होंगी तो मैं उनको नेक्स्ट वीडियो में सारी क्वेरीज कवर कर दूंगा। और आपको I hope कि ये ASO in railway की Job Profile के बारे में जान के अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।